Hello my YouTube family, आज मैं आप सबके साथ मूंग दाल की बड़ी की रेसिपी शेयर कर रही हूँ, जो कि एक बार आप बनाइए और साल भर खाइए, ये बहुत अच्छी लगती है इसकी रेसिपी। चलिए शुरू करते हैं। तो इसके लिए मैंने रात भर हरी मूंग की दाल को रात भर भिगा कर रख दिया था। फिर सुबह से दो तीन पानी अच्छे से धुलकर साफ़ कर लिया है। कुछ खड़े मसाले लिए, इसे पीसेंगे और अदरक हरी मिर्च इसको चॉप करेंगे, थोड़ी सी धनिया ली, इन सबको चॉप कर लेंगे। तो ग्राइंडिंग जार में हम खड़े मसालों को डालकर पीस लेते हैं। मैंने कौन कौन से मसाले लिए हैं इसको मैंने वीडियो में मेंशन कर दिया है, आप देख सकते हैं। और फिर मैं दाल को पीस रही हूँ। दाल को हमें बिना पानी डाले ही पीसना है और दाल पीसते समय ही हमें इसमें डेढ़ स्पून हींग डाल देना है। इससे ये होगा कि हींग का फ्लेवर तो पूरी दाल में अच्छे से मिक्स हो जाएगा। और हमें दाल को ना ही बहुत पतला रखना है ना बहुत गाढ़ा, स्मूथ पेस्ट बनाना है। अच्छा, अब हमारी सारी दाल पीस गई है, तो हम इसमें जो मैंने मसाला पीसा था वो डाल दिया है। अदरक और हरी मिर्च को चॉप करके जो रखा वो डाला है, हरी धनिया को भी डाल दिया है और सबको अच्छे से मिक्स करते हुए लगभग छः से सात मिनट हम इसे फेंटेंगे। जितना अच्छा फेंटेंगे हमारी बड़ियाँ उतनी अच्छी बनेंगी। और इसकी सब्जी और कचौड़ी भी बनती है, आगे मैं उसकी भी रेसिपी शेयर करूँगी। तो अगर आपको मेरी आपसे एक रिक्वेस्ट है, अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अब हम चेक, थोड़ी सी मैं हल्दी डालने भूल गई थी, यहाँ हल्दी भी डाल देते हैं। और फिर इसे चेक करेंगे कि हमारी बढ़िया मतलब हमारा जो बैटर है ये वो पफी बना है कि नहीं, जिससे ये अच्छे से फूलेगा। तो हम क्या करते हैं, थोड़ा सा पानी ले लिया है और उसमें हम इसमें थोड़ा इसका बैटर डालेंगे। अगर ये बैटर हमारा तैरता रहता है तो इसका मतलब ये सही बना है। अब मैंने थोड़ा सा और थाली में ऑयल को ग्रीस करके लगा दिया, ऑयल ग्रीस करके रख दिया था। इसमें थोड़ी छोटी बड़ियाँ काट कर डाल दी हैं। हम इस प्रकार भी बड़ियों को डाल सकते हैं और डायरेक्ट ही पन्नी पर धूप में बिछाकर इस तरह हाथ से तोड़ के सारी बड़ियों को डाल सकते हैं। मैंने हाथ से ही तोड़कर सारा बनाया है। आप इस प्रकार बनाइए, बहुत अच्छे से बन जाएगा, कोई दिक्कत नहीं होगी। और जब ऐसे ही मैंने सारा बना लिया है और तीन से चार दिन अच्छे से धूप में सुखा कर फिर हम इसे एयर टाइट कंटेनर में भर कर रख देंगे। कितने अच्छे से सूखे हैं आप यहाँ पर देख सकते हैं, बहुत अच्छे से सूख कर तैयार हो गई हैं। आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद वीडियो देखने के लिए।